तो वीडियो में हम ऐसे टोपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो कि सब को सोशने पर मजबूर कर दिया है और सब को चोब का दिया है ये टॉपी की कुछ ऐसा है कि क्या Gary वापिस आ रहा है और Iris भी वापिस आ रही है क्या क्योंकि हमें कुछ दिनों पहले Pokemon Journeys की Opening 3 में हमें Gary और Iris दोनों देखने को मिले थे क्योंकि इससे सवाल ये खड़ा होता है कि क्या Gary वापिस आएगा या फिर सिफ आईरिस वापिस आएगी तो देखा जाए तो ये दोनों ही वापिस आ रही है क्योंकि इन दोनों का एक तो लुक चेंज हो चुका है Gary का आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कैसा लुक हो गया है आपको कैसा लग रहा है या या यह पहला वाला बड़िया लग रहा था या फिर अभी वाला बड़िया लग रहा है और शेयर भी याद से कर देना ताकि लोग भी पोकेमोन जर्नीज के अपडेट्स जान पाएं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के बाद चलिए अब वीडियो की तरफ भी बढ़ते हैं तो कुछ दिनों पहले हमें पोकेमोन की ओपनिंग 3 में हमें दिखाया गया था गैरी और आयरेस के बारे में तो अब सवाल यहां पर यह खड़ा होता है कि यह दोनों आएंगे कब आएंगे कैसे आएंगे और कैसे आएंगे कहा आएंगे तो अब मेरे opinion में अगर बताऊं तो Gary तो आएगा Pokemon के World Championship में क्योंकि Gary एक बहुत अच्छा Pokemon trainer है लिकिन वो बाद में Pokemon Professor बन गया था लिकिन उस हिसाब से देखा जाए तो उसके पास बहुत ओवर पावर्ड पोकेमोन से हैं कि लेक्टी वायर एंड बहुत जाद बड़िया बड़िया पोकेमोन एंब्रियोन ब्लास्ट तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो Pokemon World Championship लड़ने आ सकता है तो इस हिसाब से मेर को लगता है कि Gary रिटन करेगा और आयरिस को भी देखा जाए तो वो एक यूनोवार रीजन की चैंपियन है तो इस हिसाब से वो रिटन कर सकती है वो भी शायद से Pokemon World Championship नहीं आ सकती है तो अगर आपका क्या आपका क्या जाए तो